इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक हैं श्री राजेंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती ममता जैन, श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, पारस जैन, श्री भरत जैन, श्रीमती सौम्या जैन एवं समस्त परिवार, मुंबई।
थोड़ा बहुत पुण्य का उदय बचा है कि तुम्हारे दिमाग में कुछ गुंजाइश बची होगी कि ये धन कहीं अच्छे कामों में लग जाए, उसी दिमाग में बची गुंजाइश से तुम पुण्य कमा रहे होगे, इसलिए कोई हैकर तुम्हारे उस डेटा को हैक नहीं कर पाया जो आपके बैंकों में जमा है। हाँ, सुन रहे हो? सावधान हो जाओ। बैंकों का माया जाल यही बोलता है। उसकी समीक्षा के तहत हम ये बोल रहे हैं, कोई विशेष तुम्हारे पुण्य का उदय है, कोई हैकर को अभी तक तुम्हारा वो सिस्टम है हैक करने लायक नहीं बना पाया नहीं है, तो मनुष्य की बनाई हुई चीज मनुष्य किसी भी तरीके से करप्ट कर सकता है, हैक कर सकता है, खत्म कर सकता है। एथिकल हैकर पूछो, जो भी सॉफ्टवेयर फील्ड में काम करने वाले बच्चे यदि आपके साथ बैठे हों, वो हैक करके बता देते, देखो इतना डेटा हमारे हाथ में आ चुका है, हम आपको सावधान कर रहे हैं, सावधान हो जाइए, नहीं है तो गायब भी कर सकते हैं। ये तो फिर भी ठीक है, अपनी टैलेंट को ऐसा आपको सावधान करने में बनाए हुए हैं। लेकिन जो सावधान नहीं करते, आपने देखा होगा कुछ अनचाहे कॉल आपके मोबाइल पर आते रहते हैं, आते ना, अनवांटेड कॉल्स, अनवांटेड मैसेजेस। जैसे ही आप उनको टच करोगे तुरंत पैसा कट जाता है। इतना तो आसान हो गया आपके घरों से पैसा निकालना, आपके बैंक से पैसा निकालना, फिर भी मान के बैठे हो हमारा इतना पैसा बैंकों में जमा है। चाहे मुंगावली के परिवार वालों हो, चाहे मुंगावली के एनआरएम हो। एनआरएम समझते ना? हाँ, अप्रवासी मुंगावली वासे, बेटियां हों, बुआएं हों, बच्चियां हों, बहनें हों, महाराज बहुत टारगेट कर रहे हैं आप तो। हैकर नहीं है, चिंता मत करना। तुम जहां रख करके अपने आप को सुरक्षित माने हो, उनसे हम आगाह कर रहे हैं। कल हम व्यस्त रहे इसलिए चर्चा ज़्यादा नहीं कर पाए, और आपने एक्सटेंशन मांग ही लिया कि महाराज जी कई लोग तैयार हो रहे हैं, कहाँ संचालक बैठे कि नहीं बैठे? एक्सटेंशन माना इन्हें, महाराज जी एक दिन में काम नहीं बन पाएगा, जैसे राखी हम लोग आठ दिन तक बांधते रहते हैं, इसलिए राखी का ऑफर भी कुछ दिन बढ़ जाए। तो हमने कहा था कि जो आपके श्रमण संस्कृति रक्षक के पुण्यार्जक बनना चाहते हैं उनके लिए तो हम अष्टमी तक का समय देते हैं कि आठ दिन का और सोच लो, कोई और नया बनना चाहता है तो ठीक है। लेकिन जो ऑफ़र कल आप लोगों ने पाया था, बाय वन गेट वन वाला ऑफ़र, वो तो सिर्फ तीन दिन के लिए है। आज दूसरा दिन है और कल लास्ट है।
उसके बाद वही सामान्य व्यवस्था रहेगी। क्यों सामान्य व्यवस्था? इसलिए क्योंकि आप लोग का धन यदि बैंकों के हवाले है और वहीं से हवाला हो जाए तब तो कोई बात नहीं, और यदि वहाँ आपके हवाले आ जाए और तीर्थ क्षेत्र के निर्माण में लग जाए तभी उसके आप स्वामी माने जाओगे, नहीं है तो भूल जाओ, भूल जाओ कि आपका बैंकों में रखा हुआ धन आपका है। कोई भी बैंक दिवालिया होने के बाद, अनियमितताएं आने के बाद सिर्फ एक लाख लौटाने के उत्तरदायी हैं, भले ही करोड़ों आपका रखा हो। सरकार का बैंक है वो तो नेशनलाइज, कोई सा बैंक हो, ये बैंक अधिनियम के अंतर्गत ही है कि कोई भी बैंक एक लाख रुपए तक देने का उत्तरदायी है, बाकी सब खत्म। अब बताओ, वैसे यदि कोई दान की बात आ जाए दस बार ऊपर नीचे करोगे, और यहाँ पर सैद्धांतिक तौर पर मान के बैठे हैं कि एक लाख मात मिलेगा तो भी करोड़ों रखे हैं बैंक में जा करके, क्या होगा उसका? डेड मनी और बैड मनी। हाँ, क्योंकि बैड मनी गुड मनी बनना चाहे और डेड मनी अलाई मनी बनना चाहे तो वो तभी जब वो मनी सामर्थ्यवान बन पाए। और सामर्थ्यवान कब बनेगी? जो सामर्थ्यहीन धन है वो तो अस्पतालों में लगता, अदालतों में लगता, झगड़े फसाद में लगता, सांसारिक कार्यों में लगता, लेकिन जो सामर्थ्यवान हो जाता है वही परमार्थ में लगता है और आयतनों के निर्माण में लगता है। अपने धन की सामर्थ्य बढ़ाना हो तो देख लो, नहीं है तो कमजोर तो है ही। महाराज बस ये केस से निपट जाए उसके बाद तो हम पूरा धन वहीं लगाएंगे। हाँ, केस में लगने वाला है अब तो। बच्चों की शादी हो जाए महाराज, कितने बच्चे हैं, बच्चे पुण्यवान होंगे तो तुम्हारे धन के बगैर भी शादी कर हो जाएगी, और नहीं होंगे तो तुम पूरा भी लगा दोगे, कुछ नहीं है। एक दो दिन के शादी के लिए बीस पच्चीस पचास लाख यूं ही खर्च कर देते शान शौकत के लिए। इसलिए उन सब के लिए वो उदाहरण हमने तीन चार दिन पहले दिया था कि एक व्यक्ति ने, अच्छा रईस व्यक्ति, बहुत इज्जत कमाई उसने अपने समाज में भी, रिश्तेदारों में भी, सभी समाज रिश्तेदारों को सबको बुलाया उसने अपने बेटे की शादी में। और बेटे की शादी में बुलाने के बाद, सुन रहे हो, बेटे की शादी में बुलाने के पश्चात बिल्कुल सामान्य से शादी की, सादगी पूर्ण की, बल्कि सादगी पूर्ण से भी थोड़े निचले स्तर पर, कम से कम खर्चा। लोगों ने लगा कितना कंजूस है, कल तक तो बहुत अपनी दीगें हाँकता था, अरे भोजन में कम से कम पकवान भी नहीं बनाए, कच्चा भोजन बनवाया। ये बात अलग है कि पकवान खाने के बाद जब पेट खराब होता है तो तीसरे दिन खिचड़ी का बोला हुआ होता है।
ये, ये स्वास्थ्य का बलौआ है और कुछ नहीं है, ये फालतू चीजें हैं। जब तीन दिन तुम खा लेते हो ना और जब पेट लिए बैठते हो तो अब रसम करो, खाए कि खिचड़ी की रसम करो, कसम खाओ कि अब पकवान ज़्यादा नहीं खाओगे, रसम की आवश्यकता है ही नहीं है। हाँ, पेट खराब होने के बाद खिचड़ी का बलौआ, तुम क्या समझते हो? ये सब जितने भी बलौआ बनाए गए हैं सब ये बलौआ से बेस प्रसंगत, प्रसंग के आधार पर हैं और परिस्थिति के आधार पर हैं। मिट्टी का बलौआ काय के लिए होता था? अब क्या घर है, कच्चे घर होते थे, लीपा पोती करना मिट्टी का बलौआ होता था। अब, अब सब इकट्ठे हो गए, आपस में किसी प्रकार से लड़ेंगे झगड़ेंगे, तो कोई आपस में लड़ेगा झगड़ेगा, अब शब्द बोलेगा तो हो सकता है इस पूरे फंक्शन में व्यवधान आ जाए। इसलिए एक साथ तुम एक साथ गाड़ी का बलुआ कर लो, एक साथ जो बोलना बोल डालो ताकि तुम्हारी भड़ास निकल जाए। बोलता ना, होता है बुंदेलखंड में एक गारों का बलुआ, क्या बोलते हैं उसका, गालियों का बलुआ। हाँ, तुम्हारी भड़ास निकल जाएगी, तुम संदेह पड़ जाओगे और फिर शांति से तुम शादी में भाग लोगे। ये सब व्यवस्थाएं हैं, तुम क्या समझते हो कि विशेष नेंग है? नेंग मेंग कुछ नहीं होते, फालतू चीजें हैं सब चीजें। ऐसी जब पेट तुम्हारा खराब हो जाएगा तो खिचड़ी का बलुआ कर लो। तो हम बात करें तो उस व्यक्ति ने जिसने बेटे की शादी की और बेटे की शादी बिल्कुल सादगीपूर्ण ढंग से की, कच्चा भोजन खिलाया जो रोज खाते हो आप अपने घर में, दाल रोटी सब्जी, और सबके सामने सब बड़े उदास थे, कैसे कहाँ आ गए, ये तो हम घर में ही खा लेते। कुछ लोग होते हैं जो किसी विशेष व्यक्ति के यहाँ शादी हो और रिसेप्शन हो तो दो तीन दिन पहले से कम खाना शुरू कर देते हैं, लेकिन वहाँ सब कम खा के आए और यहाँ भी वही मिला जो घर पे खाते थे। बड़े उदास चेहरे थे उनके, लेकिन जैसे ही सब सामने थे, रिसेप्शन का वक्त था, सभी के बीच में उसने विनय के साथ कहा, हम मानते हैं हम आपकी खातिरदारी आओ भगत अच्छे से नहीं कर पाए, लेकिन ये जो व्यर्थ में हम खर्च करते उसको इकट्ठा करके परमार्थ में हम एक करोड़ का दान करने जा रहे हैं। बताओ कितनी इज्जत कमा ली उसने, कितनी इज्जत कमा ली, अनर्थ दंड से भी बच गया और परमात्मा में पुण्य कमाने से भी उन्नति पा गया। क्या ऐसा कोई कर सकता है साहस? नहीं। बीस पच्चीस पचास लाख दो दिन की शादी में यूं ही खर्च कर देता। हम तो कह रहे यदि बहू के लिए गहने खरीदता फिर भी ठीक है, तुम्हारे घर में रहेंगे वो, वो तो फिर भी मान लिया, वो तो इन्वेस्टमेंट हो गया, लेकिन ये तो सिर्फ बात फूक डालता शान और शौकत के लिए, और दस पच्चीस लाख रुपए यदि कहीं पर लगाने की बात आए, हजारों वर्षों तक तुम्हारा नाम रोशन करने वाला वो दान माना जाएगा, उसके लिए दस बार ऊपर नीचे सोचता। यही तो संसारी प्राणी की बुद्धि की विडंबना है। बताओ, जो अपने बच्चों की शादी के लिए जोड़ के रखे हैं, शादी के लिए जोड़ के रखे हो कि बर्बादी के लिए जोड़ के रखे हो? बहू के लिए तुम बनाओ कोई बात नहीं, बेटी के लिए दे दो दहेज में कोई बात नहीं, लेकिन जो तुम दो दिन के लिए खर्च करते हो दूसरों को दिखाने के लिए, और कोई तारीफ नहीं करता, यही कहेगा कि इस बार तो शाही पनीर पूरा बिगाड़ दिया उसने, इतना खिलाया तो भी मीन में निकाल के जाएंगे। उनकी उनकी मीन में सुन करके भी तुम खर्च करते हो अपनी नाक की खातिर। अरे नाक तो उसकी बढ़ेगी जो आपके मुंगावली की नाक आचार्य विद्यासागर जी महाराज के द्वारा आशीर्वाद आयतन के निर्माण में बढ़ेगी। सही नाक क्या है वो ही नहीं जानते, सुर सुर करते रहते हो नाक से, वो नाक की बात करते हो। बताओ है कि नहीं सही बात? अब जो बैंकों में तो अपने धन के स्वामी बने बैठे, हम तो बैंकों के मायाजाल की बात कर रहे हैं, उसकी समीक्षा कर रहे हैं कि एक लाख रुपए मात्र देने का उत्तरदायी है कोई भी बैंक दिवालिया होने के बाद। भले ही करोड़ों रखा हो तुम्हारा, लॉकर में कितना ही रखा हो, कोई मतलब का नहीं, सब खत्म। और ये जो कैश भी है, पहले तो कम कम कैश होता था, अब तो कैश लेस की ओर आप बढ़ चुके हो और लेस कैश की ओर आप जा रहे हो, सब डिजिटलाइज हो गया, नंबर कुछ है ही नहीं है। अचानक कोई व्यक्ति मांगने लग जाए, बैंक के पास इतना ना कैश है ना कुछ, कुछ नहीं है उसके पास, सिर्फ यहाँ से वहाँ घूम रहे हैं नंबर, और नंबर में आप घूम रहे हो। पहले लिखा होता था नोट पर, अभी भी लिखा आता होगा, मैं धारक को इतने रुपए देने का वचन देता हूँ। इसका मतलब वो कैश क्या है? रसीद है। समझ रहे हो ना? जैसे पीछे टेबल पर रसीद बन रही है ना आजकल पुण्यानुभूति की, ऐसी वो रसीद है। जिस नोट को तुम अपना धन मान रहे हो रसीद मात्र है। रसीदों के स्वामी बने हो, कैश को भी रखे हो अपने पास, रसीदों के स्वामी हो, कुछ नहीं है, वो नोट सिर्फ रसीद है, क्योंकि उस पर लिखा है मैं धारक को इतने रुपए देने का वचन देता हूं। बहुत अच्छा, रसीद को रख करके, और अचानक रसीद का प्रिंट आउट बदल जाए। 2016 में बदला था जब नोटबंदी के रूप में, तो 500 का नोट, 1000 का नोट क्या हो गया था? कागज की रसीद, अनऑथराइज्ड, अनधिकृत रसीद बन गई थी। अब इसकी कोई वैल्यू नहीं है। अब बताओ, ऐसे बैंकों के धन और ऐसे वो कैश के स्वामी बने होकर के तुम अपने आप को धर्मात्मा तो नहीं, धनवान मान के बैठे हो। इसकी अपेक्षा वो उनकी मियाद और उनकी नियमावली खत्म होने के पहले उसको परमार्थ में लगा दोगे तो धनवान तो क्या, पुण्यवान भी बन जाओगे और धर्मात्मा भी बन जाओगे। पूरे लगा देंगे महाराज, ऐसे एहसानदारी से बोलता है। <laughs> पूरे लगाने के महाराज, टोन तो ठीक कर लो। हाँ बताओ महाराज।
तुमने आवाज धीमी की है, टोन तो ज्यों की तो है। कह तो रहे, तो क्यों कहता है? <laughs> डेली डेली जब दो चार दस व्यक्ति ऐसे आते हैं ना, तो उन्हीं के अनुभव हम आपको बताते जाते हैं, नाम लिए बगैर। आनंद भी आता है और लगता है कि इसकी इस धन के प्रति लिप्सा कितनी है। तुम्हारे पतन को कोई बचाना चाहे और तुम पतन से बचना ना चाहो, तब लगता है कि संसारी प्राणी पतन के प्रति कितना रुचिवान हो गया, कितनी रुचि रखता है। सबके वो लोग बोल रहे हैं, जो बहनें बैठी उनके लिए भी बोल रहे हैं, निर्णय जो नहीं कर पा रही, जो निर्णय कर गई वो तो बहुत अच्छा है, करती जा रही हैं, एक दो एक दो आते जा रही हैं। अभी निर्णय नहीं कर पा रही कि हमें जाने के पहले करना है कि नहीं करना। कुछ लोग कह रहे हैं कि अभी श्रीमान जी आने वाले हैं, <laughs> श्रीमान जी आने वाले हैं, हम लोग ठीक हुआ था, श्री उनके पास है, आप तो सिर्फ मती हो। हाँ, जिसके पास श्री के बारे में मति होती है उसी का नाम श्रीमती होता है। नहीं तो श्री को तो कोई भी मान सकता है कि श्री हमारे पास है, वो श्रीमान होता है। मति तो सिर्फ बताओ स्वामिनी के पास होती है, क्योंकि श्रीमती उसी के लिए लगा हुआ है। मान मतलब जो मान करता है, जो श्री का मान करे वो मान श्रीमान है हमारी भाषा में तो, भले ही संस्कृत का शब्द कुछ भी बोलता हो। और जो श्री के बारे में अच्छी बुद्धि यानी मति रखती है उसी का नाम श्रीमती होता है। अब अच्छी बुद्धि किसकी होगी? जो पतन में ले जाए उसकी होगी कि जो पतन से बचाए उसकी होगी? हाँ, वीकेंड्स में पार्टी में जाना, छुट्टियां लग जाएं तो टूर पे जाना। कहाँ? शिखर जी, शिखर जी कितने बार जाएं, मनाली, कुल्लू, स्विट्जरलैंड, हाँ होनोलुलु, हाँ ये है और क्या, पटाया है, इन सब में जाकर के लाखों खर्च करके आ जाएंगे। टूर पैकेज मिला है। कुछ लोग तो कंपनी का टूर पैकेज मिला है, कंपनी भी इतनी बुद्धिमान है कि तुम्हें सिर्फ किराया का भाड़ा दे देता है और उसके बाद उस जितना तुम्हें टूर पैकेज मिला था उससे ज़्यादा खर्च करके तुम अपना आ जाते हो। वहाँ गोवा के टूर पे गए हो चाहे किसी की टूर पे गए हो, महाराज कंपनी का पैकेज मिला था इसलिए चले गए। बहुत अच्छा। परमात्मा की कंपनी का साक्षात पैकेज तीन महाराजों के रूप में मिला है, इनको छोड़ के तुम गोवा जा रहे हो, इनको छोड़ के तुम गोवा जा रहे हो। महाराज बच्चे बाहर गए हैं, आज घर में आहार तो हुआ, सब नहीं है। क्यों, क्या है? टूर का पैकेज मिला था, कंपनी की तरफ से आया था, बहुत अच्छा। <laughs> मतलब कैसी लगता है कि जिस आत्म वैभव को प्राप्त की हुई मुद्रा को पाने के लिए सौधर्म इंद्र अपना स्वर्ग का वैभव छोड़ने तैयार है, जब वो आहार दान देने की बात सोचता है और अभिमान करता है कि मैंने गर्भ कल्याणक, जन्म कल्याणक, तप कल्याणक, ज्ञान कल्याणक और मोक्ष कल्याणक, सारे कल्याणकों को मनाने का जिम्मा अपने कंधों पर लिया और गर्भ में आने के छह महीने पूर्व से कुबेर को रत्न वृष्टि कराने का आदेश दिया और उसके बाद नाभिराय और मरुदेवी, ये तो सिर्फ उनके जन्म देने वाले माता पिता हैं, बाकी में असली पालन पोषण तो मेरे द्वारा होता है। वस्त्र आभूषण भी स्वर्ग से आते हैं और भोजन पानी भी स्वर्ग से आता है। पालन पोषण मैं करता हूं और कृतम उपकारम न विस्मति विस्मरंती साधवा, किए हुए उपकार को साधु लोग, सज्जन लोग भूलते नहीं। मैंने इतना उपकार किया, गर्भ में आने से पहले किया, गर्भकाल में किया, जन्म काल में किया, अब तब कल्याणक हुआ, ये दीक्षित हो गए, तो इतना तो मानेंगे कम से कम। पहला ग्रास तो मेरे माध्यम से ग्रहण करेंगे, इतना एहसान किया है। लेकिन पहला ग्रास तो क्या, अंतिम भी ग्रास देने का अधिकार जब उस सौधर्मेंद्र को नहीं मिलता, तब धिक्कारता अपने उस पुण्य को। किस काम के वैभव, किस काम के सैनिक और किस काम का पूरा लाव लश्कर, किस काम का, जो मेरे प्रत्येक पतन की इच्छा को पूरा करने का तो अभिमान करते हैं, लेकिन जब पतन से बचने की बात आए और एक ग्रास प्रदान करने की बात आए तो ये कोई भी कुछ नहीं कर पाते। सोचता है इस श्रावकों ने किया ही क्या, मैं तो अभी तक अमृत ला के खिला सकता था और दिव्य दिव्य भोजन कराया है इतने वर्षों तक। तिरासी लाख पूर्व तक aadinath भगवान की बात कर लो तो यदि तिरासी लाख पूर्व कितने कहलाते सोचो, एक पूर्व में कितने वर्ष निकल जाते, संख्यात वर्ष निकल जाते। ऐसे तिरासी लाख पूर्व तक किसने पालन पोषण किया बताओ? सौधर्म इंद्र के द्वारा ही हुआ पूरा पूरा।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री राजेंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती ममता जैन, श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, पारस जैन, श्री भरत जैन, श्रीमती सौम्या जैन एवं समस्त परिवार, मुंबई।